बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं नो ब्रेड झटपट से चटपटे बनने वाले स्नैक। इसको बनाने के लिए हमें किसी भी ब्रेड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो बहुत इजी और बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाते हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने आधा कप दही ले लिया था। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया और इसको मैंने एक बाउल में डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूँगी तकरीबन एक कप के करीब सूजी। नॉर्मल रेगुलर सूजी ली है मैंने, क्योंकि वही यूज़ करने से जो सैंडविच की आउटर सरफेस है वह स्पॉन्ज बनेगी और बिल्कुल जालीदार बनेगी। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पर अब मैं इसमें कुछ वेजीज़ ऐड करूँगी। मैंने दो टमाटर मीडियम साइज़ के ले लिए थे, उसको मैंने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटा, नॉर्मल साइज़ का उनको काटा था, वो इसमें शामिल कर दिया। और थोड़ा सा हरा धनिया वो भी इसमें शामिल करूँगी। खूबसूरती के लिए बहुत अच्छा होता है और वैसे भी ये हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है। एक मैंने प्याज ले लिया था मीडियम साइज़ का, उसको मैंने चॉप कर लिया था, वो भी इसमें शामिल करूँगी। आपके पास कोई सी भी वेजीज़ हों, मेरे पास कैप्सिकम नहीं थी, नहीं तो मैं वो भी इसमें शामिल करती, वो लाज़मी इस्तेमाल कीजिएगा, उससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और लुक भी। अब इसमें वन टीस्पून मैं रेड चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल करूँगी और हाफ़ टी स्पून नमक। नमक आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी। अगर आपके दही में पानी है तो आपको मज़ीद पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा पानी डालकर अब मैं तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मैं थोड़ी सी इसमें हल्दी का इस्तेमाल करूँगी, इससे जो कलर है वो बहुत प्यारा आता है। और अब मैं इसमें डालूँगी रेड एंड ग्रीन चिलीज़। इनको मैंने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटा, बस इनको नॉर्मल साइज़ का काट लिया। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी half teaspoon ginger garlic paste. तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसका एक अच्छा सा बैटर तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें मैं ऑयल का इस्तेमाल करूँगी क्योंकि इससे बैटर जो है वो बहुत स्मूथ बनता है और बहुत ही स्पॉन्ज इसका अच्छा बनता है। थोड़ा सा मैंने खुश्क धनिया ले लिया था, उसको मैंने हाथों से इस तरह मसल कर इसमें शामिल कर दिया है, वो भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था। अब हम एक Sandwich maker लेते हैं, उसको मैं अच्छे से ऑयल से इसकी चारों जो साइड्स होती हैं मैंने ऑयल से ग्रीस कर ली थी। और जो मिक्सचर मैंने पहले से बना के रखा है उसको मैं इसमें डाल दूँगी। तकरीबन ढाई से तीन चम्मच एक जो साइड है उसमें डाला था। तो एक मिक्सचर को मैं इसमें अच्छे से पोर कर लूँगी और दोनों साइडों पर इक्वली मैं इनको पोर करूँगी। ऊपर से इनकी सरफेस जो है बिल्कुल फ्लैट कर लेंगे, जिस तरह से ब्रेड के सैंडविच हम बनाते हैं, उनकी सरफेस जो फ्लैट होती है, इसलिए हम इसको ऊपर से बिल्कुल स्मूथ कर लेंगे। चम्मच की मदद से या कोई भी चीज़ आपके पास हो, आप उसको स्मूथ लाजमी कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो मैंने सारे मिक्सर को दोनों साइडों पर डाल दिया और इसकी एक अच्छी सी सैंडविच की शेप बना दी है। रेसिपी इस पॉइंट पर थोड़ी सी भी अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें। अब जब एक इसको मैंने बंद कर दिया है और इसको तब तक हमने नहीं खोलना जब तक इसकी जो ग्रीन लाइट है वो जल ना जाए। तो आप देख सकते हैं कि इसमें ग्रीन लाइट है और रेड लाइट। जब इसकी ग्रीन लाइट जलेगी तब हमने मिक्सर को खोलना है। तो यहाँ पर जो ग्रीन लाइट जल गई थी, अब मैंने इसको खोला है तो देखिए कितने सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बिल्कुल ब्रेड जैसे सैंडविच बने हैं। लग ही नहीं रहा कि हमने इसमें ब्रेड का इस्तेमाल नहीं किया। रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों के लिए बहुत ही ईजी है। आप बच्चों को लंच बॉक्स में सुबह आपके पास टाइम ना हो तो आप बैटर पहले से बना के रख लें, उनको लंच बॉक्स में आप बना के दे सकते हैं, उनको बहुत पसंद आएगी। जो बचा हुआ बैटर है वो भी मैं इसमें शामिल कर लूँगी और इसके और सैंडविच बना लूँगी। रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनते हैं और बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं। आपको ये सैंडविच बहुत पसंद आएंगे, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगे। तो जो भी आपके घर में मेहमान आए हों तो आप उनको भी ये बना के दे सकती हैं। शाम की चाय के साथ आप इनको सर्व कर सकती हैं, सबको बहुत पसंद आएगी। दोबारा से मैंने जो मिक्सचर है उसको बंद कर लिया था और ग्रीन लाइट जलने पर मैंने इनको ओपन किया है। तो जो दूसरे सैंडविच थे वो भी हमारे अच्छे से पक गए हैं और बहुत ही प्यारी उनकी लुक आई है। इसकी ग्रीन लाइट जलने के 30 से 40 सेकंड बाद आप मेकर को खोलें तो जो सैंडविच हैं वो बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे बनेंगे। अदरवाइज़ आपको अगर जल्दी हो या आपके घर में मेहमान आए हों, आपने उनको जल्दी जल्दी ये डिश बना के खिलानी है तो आप इसको खोल सकते हैं, सबकी अपनी मर्ज़ी होती है। तो जो सैंडविच है बहुत ही टेस्टी तैयार है। इसको सेंटर से आप कट कर लीजिए और इसको केचप के साथ सर्व करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की जो रेसिपी है वो बहुत अच्छी लगी होगी।
रेसिपी पसंद आई हो तो उसको लाइक करें,
दूसरों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो तक। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।